भारतिय साहित्य में अपने अकथनी योगदान के लिए सर्वोच परुसकार भारतिय ग्यानपीट से सम्मानित श्री नरेश महता हिंदी ही नहीं बल्कि समस्त समकालीन साहित्य के प्रतीक बन चुके हैं श्री महता ने देख की असमिता गरिमा और स्वत्व को बरकरार रखते हुए तकरीबन आदी शतापती तक सतन्त लेखन कर विश्व जाहित्य को अब तक 43 काल जई एवा महत्पून कर दियां दिया है पंद्रह फरवरी सन 1922 को शाजापूर मद्रपदीश में जन्मी श्री नरेज जी ने काशी विश्य विद्याले से हिंदी में में के उपाधी प्राप्त की 1942 के स्वाधीनता अंदोलन में वे छातर निता के रूप में सक्री होई कुछ वर्षों तक विभिन गते विधियों से दादकालिक रूप से जुणने के बाद श्री महत्पा ने 1958 से इलहाबाद में पूर्ण रूप से लिखे की जीवन कवरंड किया उन्होंने साहित्य की सभे विधाओं जैसे काव्वे खंड काव्य, उपन्यास, कहानी, निबंद, यात्रा वतान, आत्मकता आदी में रचनाये लिखी हैं उत्सवा काव्य संकलन के जरी उन्होंने काव्य को नई दिशाएं दी इन दिनों श्री मेहता इन दौर में रहकर अपनी सर्जन यात्रा को आगे बढ़ा रहे हैं हमें साहित्य के इस युग बुरुष से साक्षातकार का उसर प्राप्त हुआ विश्व के जाने माने साहित्यकार श्री नरेश मेहता आज हमारे बीच उपस्ते थे मैं श्री मेहता का सागत करता हूँ मेहता जी आम ये जानना चाहेंगे कि कविता क्या है उसे आप कैसे परिवाशित करेंगे और कविता की अनुभूती या उपस्तिती व्यक्ती में कैसे होती है कविता की जातक मौजूदकी का सवाल है उसके लिए कहीं दूर जाने की जुरूरत नहीं होती है केवल आपके पास उसको देखने की आँख होनी जाहिए मेरे घर के पास एक लंबा सा पेड़ है और जब हवा चलती है तो हवा में उस पेड़ का हिलना मुझे एक पूरे नाटक का बोट कराता है बलकि मैं कह सकता हूं कि मुझे पूरे डालाक सक सुनने को मिलते हैं जैसे और लगता है कि जैसे हर पत्ती उस हवा को कैसे लेती है और अपने हिलने के द्वारा उसको संप्रेशित करती है अक्सर मैंने कहा है कि अगर आप पास आख है तो कविता खोजने के लिए आपको कोई हिमालय जाने के आउस्टा नहीं है यह लोग कहते हैं ठीक है वो अपने जेके ठीक भी है कि अनुबाव बहुत बढ़ी चीज है और देशातन करना चाहिए जी करना चाहिए लेकिन देशातन करने से या दुनिया घूम लेने से आपको कविता का अता-पता हो जाएगा ऐसा कुछ नहीं है कविता तो सिर्फ अपने से बाहर आपने अगर एक कदम भी निकाला है तो आपको खड़ी मिल जाएगी तो यह आख चाहिए अगर आख है तो आपको चू सकते हैं देख सकते हैं उसकी सुगंद आपको आसकती है और नहीं तो मूदों वाह कटो कुण आए मेरा इसी के साथ प्रशन था सर कि कविता को आप कैसे परिभाशित करेंगे कविता क्या है यह बड़ा मुश्किल है कि कि आप फूल में फूल कितना है और फूल की गंद काहां पर है यह डाइसेक्ट करना तो बहुत मुश्किल है क्यों कविता कहीं पर गंद है तो कविता कहीं पर स्वाद है और कविता कहीं पर रूप है तो कविता कहीं पर कुरूर है तो कविता का कोई एक रूप नहीं है आप कह सकते हैं कि जो कुछ जीवन है जो कुछ स्रष्टी है वो सब कविता है और जैसे अक्सर लोग कहते हैं कि सौंदर ही सुंदरता का नाम है एक अर्थमत है लेकिन कुरूब भी सुंदर होता है आपने अक्सर लोग के ड्राइंग रूम में देखा होगा अब तो मैंने कम देखें लेकिन कुछ लोग के नीग्रो इस्त्री का एक लगड़ी का बस्त्रों किया वो यह कि सुंदर की परिवाश्या क्या है और अगर सुंदर का कोई एक ही प्रतिमान होता तो सनसार में एक यदं दो ही माहिलाओं को लोग न प्रसंथ क्यों था बाकिए सारी माहिलाये रिजेट हो गवी होती लेकिन ऐसा तो नहीं है, सबका अपना एक प्रतिमान होता है, सौंधरी कावी, वैसे कावी का, तो कावी की उपस्थिती, कावी को देखना, ये बाहरी चीजों पर मेरे पर नहीं करता, ये व्यक्तिका अपना उस चीज से, उस इस्थिती से, जो संबन्ध है, वो निर्वर करता है, महता जी, तो क्या आप समझते हैं, कि सभी कलाओं में साहित्य का, और साहित्य में कविता का विशिश इस्थान है? एक अर्थ में तो है, दूसरी कलाएं, देश काल में बंदी हुई है, किस तरह से? जैसे कि संगीत, संगीत वैसे तो कलाओं में एक मात्र कला ऐसी है, कि जो ततकाल पर हो डालती है, आप आप किसी संगीत अनुष्ठान में गए, और मालजी कि हारी प्रसाच्च वरेसे कि बास्तुरी सुनी, रविशंकर का स्टार सुना, वीम चैन जोशी का गायन सुना, यह कुमार गंधर, लेकिन आप उस अनुष्ठान के बाद महां से कि वह भाशाई प्रभाव लेकर आते हैं, आप किसी को यह संप्रेशिद में ने कर सकते कि यह कुमार गंधर का गायन है, चितर के साथ भी यही बात है, चाहे वो मातीज की पेंटिंग हो, रोरिक की पेंटिंग हो, आपने देखा, प्रदरश्ण में देखा, उनका आट गैलरी में देखा, लेकिन आपके इसको यह नहीं कह सकते, यह मातीज की पेंटिंग, लेकिन, साहित, देश कालम बदावर नहीं होता, शेक्षपेर की रजना, आप अपने तरीके से आज भी दिन में बीज बार, यह जब भी आप चाहें, पढ़ते हैं, स्वाद लेते हैं, लेकिन एक पिर भी कटनाई है, कि साहित के साथ में जो सब्सक्राइब कटनाई है, बाशाएकि, लेकिन यह कटनाई उसको, देश काल में बिखरने नहीं देती है, वो किस तरह से? संगीत है, वो एक तरह से, ऐसे जिसे कगार हीन कोई नदी है, जो कगार नहीं है, वो बिखर जाती है, पहल जाती है, जहां यह सीमा है साहित की, भाशा की, वह वो उसकी शक्ती भी है, को जीवित है, अगर माली जे, काईलदास की अभिज्यान शकुंत लचना, यह भाशा में निबदन होती, तो क्या आज वो यथावत रूप में, होती? तो कविता कुँके इसलिए सबसे शीष इस्थान पर है, क्योंकि कविता कोई चीज अपेक्षा नहीं करती है, स्वयम कभी की भी अपेक्षा कविता को नहीं है, पेड़े खेल रहा है, वो कविता है, आपने देखा तो क्या और नहीं देखा तो क्या, कविता स्वयम उपस्थी थी है, अच्छा जब कविता कहते हैं, तो मतलब लिखिवी कविता से महरतात पर नहीं है, नदी का बहना अपने आप में कविता है, उसके लिए कविता महां मौजूद रह करके उसकी लेरों को लिखना कोई जरू नहीं है, इसके कविता तो स्वयम सिद्ध एक चीज़ है, इसके कविता को हमारे यहां सबसे शीष्ट स्थान दिया गया है, हमारे नहीं सब दूर, इसके वो भिशिष्ट है, परन्तु महताजी क्या आपको यह नहीं लगता कि आज का जीवन तेजी से बहुत इकवादी होता जा रहा है, ऐसे में किसी भी सजनात्नक विधा या कविता का जीवन में क्या इस्थान यह और क्यों है? देखो भाई, यह ठीक है, जीवन बदल रहा है, बहुत बदल रहा है, और बहुत बदल रहा है, अब भगवान करें, इसे बिदादा बदल जाए, मेरी बलास है, सवाल यह कि मैं बदलता हूं, अगर मेरे लिए, एक पत्ती का हिलना ज्यादा महत्वोन है, तो सारा संसार बदल जाए, कोई जिन्दा नहीं है, नहीं तो यह है, आप क्या सोचते हैं कि जब इत्ती तेई से नहीं था, तो क्या सब लोग कालिदास को पड़ते थे, ऐसा नहीं है, कालिदास अगर आज से 500 साल पहले जिता प्रासंगिक था, वो आगे भी रहेगा, जी, और परिवर्तन तो एक अनिवार प्रक्रिया है, होगा, इसको रोका नहीं जा सकता, इस पर रोना भी मूर्टा है, बल्कि प्रारतना करना चाहिए, कि और तेहीं जगटी तो, और यह मैं जानता हूँ, कि मनश्य अगर है, तो साथ ही सारी स्रजनात्मत ताभी रहेगी, इसे मुझे इस परिवर्तन से कोई डर नहीं लगता, हमारे युवा दर्शकों को बताईए, कि रशना प्रक्रिया की शुरुवात किस तरह से होती है, या यदि कोई युवा स्वयम रशना कार बनना चाहे, तो उसे क्या करना चाहिए, आप किस तरह के से रशना लिखते हैं? देखे, अगर कोई युवा मेरी बास सुन रहा हो, तुम मैं पहले सुन कहूँ कि देखो भाई, तुम जाकर अपनी जन्म कुंड़ी की से हो दिखाओ, मैं कोई सरा नहीं दूंगा कि तुम ऐसा कोई दुरगतिका काम करो, क्योंकि लेखक होना, या कलाकार होना, अपनी दुरगत करना है, और मैं किसी का बुरा, मैं अगर भला नहीं चाह सकता, तो बुरा क्यों चाहूँगा? लेकिन, अगर आपके भीतर, कुछ गुमारता है, तो वो आपको बाहर ले जाएगा, आप उसका रोक नहीं सकते, उसका प्रकार भी नहीं हो सकता है, इसे पहली, तो वोई जब आप में शुर्म कही थी, कि अगर आपके पास आख है, तो गिलरी का खुजलाना, चीटियों का कतार बांद के चलना, पत्ती का हिलना, और मनुश की आख में आशुआ को देखना, आपको बात देखरेगा, आख है ही नहीं आपके पास, तो आप भी एक प्रकार से वस्तु ही हैं, तो वस्तु से क्या बात की जाएं, वो फ्रिज है, आप आपनी है, आप आपनी नामक एक यंत्र हैं, तो यंत्र को तो कोई कलावला से कुछ लेना देना नहीं, तो यंत्रिका से क्या बात की जाएं, लेकिन अगर मनुश्य हैं, तो उसमें से बिना रचे मनुष्ट रह नहीं सकता और रचने का ताथ पर दूसरे तक पहुँचना स्वेम दूसरा हो जाना ही रचना बनना होता है नई कविता के विशे में अकसर युवा लोग ये कहते हैं कि उन्हें समझ में नहीं आता पल्ले नहीं पड़ती ऐसा क्यों होता है कि कविता इतने जटिल क्यों लिखी जाती है कि वो सभी को समझ में ना आए भाई सहमायने तो लोग ऐसा सूचते हैं तो ठीक भी है कुछ तो कविता में दो चीज है एक तो बाशा है और एक विचार भाशा की जटिलता तो आप कोश के दोरा होता समझ लिए भाशा की जटिलता को जटिलता नहीं होती जबकि सामायने तो लोगों को आकाश कठिन लगता है आस्मान सरल लगता है तो मैं इसके लिए क्या करूगा है लेकिन बाशा की कठिनता से ज़्यादा कठिन है विचार की कठिनता और सामा न्यादनी और किसी चीज़ से नहीं गवराता है विचार से गवराता है कि विचार उसके मन में उसका अपनाई कुरूपन करता है और संसार में कोई भी आदनी ऐसा शीशा कभी नहीं देखना चाहता कि जिसमें वो कुरूप लगे जिसको ब्रह्म बनाई रहना चाहिए कि मैं बहुत सुन्दर चाहिए नहीं सही लेकिन देखता हूं कायदिस जब भी रचना या कोई खला आपको आपके भीतर की सारी कम्यों को बतलाती है तो आप गभरा था इसे उस वो तो कटिन जबता है कि रहे हो गया हमसे क्या मतलब है इसे मैंने समझता है कि अचा ठीक है एक एक अर्थ में अगर भाशा की सहलता भी लेलीजिए तो तात्परी क्या है आपका भाई आप किसे कटिन कहते हैं जो आप नहीं जानते हैं वो कटिन है और जो आप जानते हैं वो सरल है तो यह भी जान जाओ भाई अगर जानने के कारणी कट नहीं है तो नहीं शीक्टे क्यों नहीं आपका चाहते हैं कि वो फ़ल लगा है तो वो कटिन है नीचे आए जाए जाए तो स्वरल हो जाएगा अचाहा वो वो नहीं आता नीचे तो आपको नहीं जाएगा उपर वही नीचे आए तो ठीक है अब अगर आपको यह खाल है तो वेट करिये कवाता है नीचे क्या बात इसा क्यों हुआ मैता जी कि रवीद नाट टेगवर के बाद एक भी नोबल पुरुसकार भारती साहित कि हिस्से मेनी आया है भाई यह पुरुस्ट तो आपको उन से करना चीज़ जो देते है नोबल प्राइस और जहां तक मेरा ख्याल है कि वो लोग पश्चिम के लोग खास कर तो पश्चिम के लेकों को तो काईदेश देते हुएते हैं देनों उनकी बात देता है एशिया के लोगों को भी की रूप में देते है इसलिए जो उनकी जो चार पाँच मानक भाशाएं हैं इस्पैनिश, जर्मन, फ्रेंच, इंग्रेश एक आश्या दोर भी कोई होगा में जानता नहीं होगा कि उनमें अगर आपकी रचना है अनुवात की रूप में तो देखेंगे और उनमें नहीं है तो इबन मर्यम हुआ करे कोई हम नहीं मानते हैं तो भाई मनते हैं कोई तुलाई हुआ है कि हमालय पेरिस पहुंचे तो हमालय को मानता मिलेगी कि ना नॉमल तेल होगा ना राधान आचेगी अरुना थाकुर भागडवान थे कि उनकी पद्मान अधी पहरिस पहुंच गई तुमारी ता मिल गई मगर ये सवाल आपको उनसे करना ची जादा अच्छा है जी मैं आप से अन्रोद करूंगा कि हमारे यवा दरश्कों के लिए कोई अपनी रचनाय सनाए वो तो नहीं जिसको नौल पाई मेलना चीथा मैं दो बट चोटी से रचनाय सनाए तो सागत पहली में एक शब्द आता है निकर्श ये ओ कठें शब्द्या है जिसका अर्थोता कसोटी जब तुम मुझे अपमानित करते हो तब तुम मेरे निकश होते हो जब तुम मुझे अपमानित करते हो तब तुम मेरे निकश होते हो प्रभुस्वे प्रार्थना है वह तुमें निकशी रखे वाँ क्या वाद है दूसी चोटी स्कृता है बंधु मुझे ख्षमा करना बंधु मुझे ख्षमा करना संभव है आन सकूं आयो जन्मे क्यों कि आज शाम को एक फूल के विकसने की संभवना है क्या बात है बंधु मुझे ख्षमा करना संभव है आन सकूं आयो जन्मे क्योंकि एक फूल के विकसने की संभवना है शाम को धन्यवाद महता जी आप हमारे बीच आए मैं आपका आभार वेक्ते करता हूँ क्या मैं आपके विकसने की संभव सब राग। झाल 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 । ज chickens अज बना अज बना अबना